सर ये जो है इवेंट वो Integral University और उपकार ने मिलकर किया है। तो ये कैसे ख्याल आया आप लोगों को कि पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजीज़ पे इंटरनेशनल कांग्रेस बैठाई जाए?
एक्चुअली जिस तरीके से हमारी जनसंख्या बढ़ रही है तो हमको हर प्रकार के Agriculture प्रोड्यूस, चाहे वो पौधों से मिलते हों चाहे एनिमल से मिलते हों, ज़्यादा चाहिए। तो इनको ज़्यादा बढ़ाने के लिए बस दो ही रास्ते हैं, या तो हम ज़मीन को बढ़ाएँ या तो ऐसी हम वैरायटीज़, प्रजातियाँ डेवलप करें जिनकी क्षमता ज़्यादा हो। तो अगर हम आज़ादी के बाद में बात करें तो ऐसी हमने वैरायटी डेवलप कर लिया है जिनकी पैदावार आज की डेट में दुगने से भी अधिक है अधिक है। हमने काफ़ी उधर काम कर लिया। जो हॉरिजॉन्टल एक्सपेंशन है, यानी एरिया बढ़ाने की, वो हम संभव नहीं, ऐसा संभव नहीं कि कर पाएँ, क्योंकि अर्बनाइजेशन हो रहा है, जनसंख्या बढ़ रही है, रहने के लिए घर भी चाहिए, सड़कें भी चाहिए, तो इस वजह से जो Agriculture लैंड है वो श्रिंकिन हो रही है, घट रही है। Agriculture लैंड घट रही है, फूड सप्लाई ज़्यादा चाहिए, डिमांड ज़्यादा है। तो इसके लिए अब हमने वैरायटीज़ भी डेवलप कर लिया, काफ़ी काफ़ी कुछ सेचुरेशन की स्टेज में हैं। लेकिन ये एक बहुत ही दुखद बात है कि जो पैदावार का हमारा करीब करीब तीस परसेंट हिस्सा वो बर्बाद हो जाता है, केवल जो पोस्ट हार्वेस्ट की सुविधाएँ या तो नहीं हैं या तो हैं लेकिन उनका हम उपयोग नहीं कर पा रहे हैं, कहीं ना कहीं जानकारी का अभाव है। तो इसलिए अगर इस तीस परसेंट को हम बचा लेते हैं, जो भी बीस पच्चीस तीस परसेंट फिगर एग्जैक्ट आती है, अगर इस लॉस को हम बचा लेते हैं तो हमें फ़िलहाल में किसी प्रकार से अधिक ज़मीन या और अच्छी वैरायटीज़ की ज़रूरत फ़िलहाल में नहीं रहेगी। हमारी जो पॉपुलेशन है इसको हम फीड कर पाएंगे। बाकी जो वैरायटल डेवलपमेंट है, टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट है, वो तो अपने अनुसार चल रहा है, लेकिन जो ऑलरेडी हम हार्वेस्ट कर रहे हैं उससे दो प्रकार का नुकसान होता है। एक तो हमारी जो मिट्टी की क्षमता है, जो उर्वरता है, वो घट रही है क्योंकि हम उसका दोहन कर रहे हैं, और दूसरा जो हमको उत्पाद मिल रहा है उसका सदुपयोग नहीं कर पा रहे हैं, बर्बाद हो जा रहा है, माइक्रोब बढ़ रहे हैं, नई नई बीमारियां आ रही हैं, नई स्ट्रेंथ्स पैदा हो रही हैं, तो कई प्रकार के नुकसान हो रहे हैं। इनको हम इससे बचा सकते हैं। इन्हीं सब तथ्यों को ध्यान में रख के ये सोचा गया कि अगर पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजिकल बित्सो कौन कौन सा हमको चाहिए, कौन सी और टेक्नोलॉजी हम डेवलप करें या जो टेक्नोलॉजी है उनको कैसे यूटिलाइज करें जिससे कि ये जो हमारा लॉस हो रहा है इसको बचाया जा सके, तो निश्चित ही तुरंत से ही हमको जो सेल्फ सफिशिएंसी है वो खाद्यान्न के उत्पादन में या एनिमल प्रोड्यूस के उत्पादन में प्राप्त हो सकेगी।